नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है अनअकैडमी के शिक्षा चैनल पर। साथियों, जैसा कि आप जानते हो, CTET का आज डिटेल नोटिफिकेशन आया है। इस डिटेल नोटिफिकेशन को आप पा सकते हो C TET dot N I C dot in website पर, अन्यथा आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। CTET नोटिफिकेशन जो है साथियों, वो आपको इस बार के CTET के लिए क्यों पढ़ना आवश्यक है, क्योंकि आप जानते हैं इस बार का एग्जाम सीबीटी होगा। सीबीटी होता क्या है, ठीक है, तो सीबीटी किसे कहते हैं, ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होते क्या है। तो ऑनलाइन ऑनलाइन बहुत हो रहा है, लेकिन ऑनलाइन एग्जाम होता क्या है एक बार ये भी जान लो। और यहाँ पर मैं आप सबको पूरा शेड्यूल पहले इस वीडियो में डिटेल शेड्यूल आपके साथ शेयर करूंगा, फिर एक डिटेल वीडियो फर्दर आपको प्लस क्लासेस में बताता रहूंगा। लेकिन यहाँ पर 16 दिसंबर ये आपका इंपॉर्टेंट डेट है जहां से आपके एग्जाम शुरू हो जाएंगे और 13 जनवरी तक ये एग्जाम्स चलेंगे। यानी 16 आप सबके लिए थ्रेशोल्ड डेट है, इस ये वो डेट है जहां तक आपको तैयारी करनी है। 16 के बाद आप तैयारी, आपका एग्जाम देर पड़े आपको नहीं पता कब कब आपका एग्जाम पड़ेगा ये आपको नहीं पता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है कि 16 दिसंबर is the last date और आज है ट्वेंटियथ सितंबर, तीन महीने से भी कम समय है आपके पास। Got this point? तो तीन महीने से कम समय है। सबसे पहला कार्य आपको क्या करना है, सबसे पहला कार्य आपको करना है कि CTET की वेबसाइट पे जाइए, dot N I C dot in पर, ये वेबसाइट आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर जाकर आप इस वेबसाइट पर अपना फॉर्म फिल करिए, अपने आप को रजिस्टर करिए, ठीक है। फॉर्म फिलिंग डिटेल्स और प्राइजेस आपको दे रखे हैं। यदि आप जनरल और ओबीसी हैं तो हज़ार रुपये का फीस लगता है, दोनों पेपर देंगे तो बारह सौ का लगेगा और खाली एक पेपर देंगे तो हज़ार रुपये लगेगा। दोनों पेपर दे सकते हैं, ज़्यादा बेटर है। अगर आप एस सी एस टी के हैं तो फाइव हंड्रेड चार्जेस लगेगा और सिक्स हंड्रेड चार्जेस लगेगा दोनों पेपर का। ये सब कार्य आप कर ही लेंगे बहुत जल्दी, पर मैं जो आपके ध्यान एकत्रित करने जा रहा हूँ वो है आपकी एग्जाम डेट। एलिजिबिलिटी पर भी बात करेंगे, हमारे अनअकैडमी के तमाम एडुकेटर्स आप सबसे लगातार इस पर बात करते रहेंगे। तो आप सब पहले ये ध्यान रखिए, 16 दिसंबर को साढ़े नौ बजे से लेकर बारह बजे तक आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। ये गलत लिखा है, बे, ये बेस्टेड नहीं है, ये क्या करें सीबीएसई वाले भाई, बेस्ड होता है, ठीक है, इन्होंने बेस्टेड लिखा है, ठीक है, तो खो जाता है, चलो टाइपिंग मिस्टेक होगा, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे याद क्या आ गया साथियों, पता है, मुझे याद आ गया 2018 का वो CTET का पेपर जिसमें भर भर के एडवांस ईवीएस पूछा था और एक मुझे ईवीएस का क्वेश्चन याद है जिसे चारों ऑप्शन में से एक भी ऑप्शन नहीं मिल रहा था। खैर चलो, हो जाता है, इंसानों से ही गलती होती है, हम सबसे हमसे भी गलती होती है, सबसे गलतियां हो जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है सीबीटी, ये साढ़े नौ बजे से बारह बजे तक होगा और फिर आपका सेकंड शिफ्ट जो होगा वो ढाई बजे से पाँच बजे तक होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का तैयारी करना बहुत ज़रूरी है आप सबके लिए, ठीक है। तो इनको आप करिए अच्छे से। और यहाँ पर जो भी डिटेल्स हैं इनको आप पढ़ सकते हैं। किसी भी तरह की समस्या के लिए आप मेरे से जुड़ सकते हैं। अनअकैडमी पर मैं मिल जाऊंगा, टॉप एडुकेटर्स में आपको मिल ही जाएंगे। अनअकैडमी पर आप पिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। और अनअकैडमी पर आपको जितना भी डाउट्स आपको चाहिए वो सारा डाउट सॉल्विंग आपको मिल सकता है, ठीक है। पैटर्न वही है साथियों, पैटर्न आपका सेम है, पैटर्न में कोई बदलाव नहीं है, पर काइंड ऑफ क्वेश्चन में बदलाव होगा, ये ध्यान रखिए। कई बार आपके सर क्या एनसीईआरटी पढ़नी है, क्या पैटर्न बदलेगा, तो पैटर्न नंबर ऑफ क्वेश्चंस ये नहीं बदलेगा, पैटर्न के अंदर जो काइंड ऑफ क्वेश्चन है, क्वेश्चन के प्रकार, वो जरूर पूछेंगे, बदलेंगे, ठीक है। बहुत सारी चीजें मुझे आप सबसे डिस्कस करनी है समय समय पर, पर अभी आप सब इन डेट्स को एक बार नोट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर एक आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिए, ये इंपॉर्टेंट है। और वैलिडिटी को लेकर काफ़ी चीज़ें आपकी चल रही थी, ठीक है, तो इसलिए अब लाइफ टाइम जो वैलिड हो गया है CTET, ठीक है, तो ये डीजी लॉकर में आपको आपका सर्टिफिकेट मिल जाएगा, क्लियर। उसके बाद यहाँ पर अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है तो आप चैलेंज भी कर सकते हैं क्वेश्चन को, आंसर्स को चैलेंज कर सकते हैं, टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। खैर बहरहाल मैं ये कह रहा हूँ कि आप जल्दी से जाकर फॉर्म फिल कर दीजिए, पहले फॉर्म फिल करिए, फिर स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ें डिस्कस कर ही रहे हैं अनअकैडमी पे, क्लियर। तो डेट है आपका उन्नीस अक्टूबर, लास्ट डेट फॉर्म फिलिंग, और यहाँ पर 20 सितंबर आज से शुरू हो रहा है। पूरा डिटेल सिलेबस भी आपको यहाँ पर गिवन है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ अभी। जय हिंद, जय भारत। Unacademy Shiksha के साथ बने रहिएगा हर अपडेट्स के लिए। थैंक यू साथियों।